नमस्कार दोस्तों, जय जगन्नाथ। आप सबका स्वागत है मेरा चैनल जिसका नाम है Beautiful Garden Of Chumki. यहाँ पे मैं अपने गार्डन आप लोगों को घुमा के दिखाती हूँ, मेरे प्लांट्स का मैं कैसे केयर लेती हूँ वो आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। मेरे प्लांट्स में क्या-क्या दिक्कत आती है बीच-बीच में, टाइम टू टाइम मैं कैसे अपने प्लांट्स में फर्टिलाइज़र देती हूँ वो सब मैं आप लोगों के साथ साझा करती हूँ। तो अगर मेरा चैनल और मेरे वीडियोज आप लोगों को पसंद आ रहे हैं तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करिए। और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। राइट साइड में बेल का आइकन हिट करना बिल्कुल भी मत भूलिए फॉर द लेटेस्ट अपडेट। आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं ये सब मेरे फाइकस के प्लांट हैं और अभी तो बारिश का मौसम चल रहा है। बारिश के मौसम में आप लोग हार्ड प्रूनिंग अपने प्लांट्स में अगर करना चाहते हैं तो जल्दी से कर डालिए। यही सबसे अच्छा टाइम है अपने प्लांट्स में हार्ड प्रूनिंग करने का। हार्ड प्रूनिंग में क्या होता है, हम अपने जितने सारे ब्रांचेस है वो प्लांट्स के वो काट देते हैं ताकि अपने मन मुताबिक उसका एक शेप हम लोग क्रिएट कर सकें। खास करके ये जो Bonsai के प्लांट्स होते हैं इसमें हम लोग हार्ड प्रूनिंग ज़रूर करते हैं ताकि अपना जो प्लांट है वो मन चाहा हम जैसे चाहते हैं उसी शेप से वो बड़ा होता रहे। बारिश के मौसम में पौधे तेज़ी से ग्रोथ करते हैं तो इसीलिए हार्ड प्रूनिंग करने के लिए बारिश का मौसम ही सबसे अच्छा है। इसीलिए मैं भी आज अपने ये जो फाइकस के प्लांट है उनके हार्ड प्रूनिंग कर दूंगी और उसके साथ साथ मैं उसमें फर्टिलाइज़र भी दूंगी। फर्टिलाइज़र मैंने कैसे बनाया है, आज एक स्पेशल टाइप का फर्टिलाइज़र मैं दूंगी। देखिए ये मेरे फाइकस के प्लांट में फ्रूट्स भी हुए हैं, आप लोगों देख पा रहे होंगे। देखिए फिर से मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। देखिए छोटे-छोटे फ्रूट्स हुए हैं मेरे पौधे में, लेकिन मेरे मुझे अभी इसमें फ्रूट्स नहीं चाहिए, मुझे अपने Bonsai को एक अच्छा सा शेप देना है तो इसीलिए मैं इसका आज हार्ड प्रूनिंग कर दूंगी। और उसके कितना हेल्दी है वो भी देखिए, मेरा पौधा बिल्कुल, पौधे के पत्ते देखिए कितने चमक रहे हैं और एरियल रूट्स भी मैं आप लोगों को अभी दिखाती हूँ कितने अच्छे से ग्रोथ हुआ है। और ये देखिए कितने सारे एरियल रूट्स निकले हैं, बहुत सुंदर दिखता है ये फाइकस का प्लांट। आप लोग अपने गार्डन में इसको ज़रूर रखिए। आप इसको इंडोर भी रख सकते हैं, आउटडोर भी रख सकते हैं, दोनों ही दोनों ही जगह पे ये बढ़िया चलते हैं। आज मैं अपने फाइकस के प्लांट जितने सारे हैं सबका हार्ड प्रूनिंग भी कर दूंगी और उसके साथ इसमें एक अच्छा सा बढ़िया फर्टिलाइज़र ऐड करूंगी, ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र जिसको मैंने खुद ही बनाया है। बहुत ही बढ़िया है प्लांट्स के लिए ये फर्टिलाइज़र जो मैं बनाई हूँ। और आप लोग भी वीडियो को ज़रूर देखिए आखिरी तक, जिसमें मैं दिखाऊंगी आप लोगों को कि मैंने कैसे ये फर्टिलाइज़र बनाया है। और ये ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है जो कि पौधों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि आखिरी में मैं आपको फाइकस प्लांट के बारे में एक ज़रूरी टिप्स दूंगी ताकि आपका पौधा हमेशा हेल्दी रहे और आपके साथ सालों साल टिका रहे। वीडियो को आखिरी तक बिल्कुल स्किप किए बिना ज़रूर देखिए।
पहले फाइकस के प्लांट के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। पहला आता है सनलाइट रिक्वायरमेंट। इसको बहुत तेज़ गर्मी बिल्कुल भी पसंद नहीं है, मतलब 45 डिग्री ये जो गर्मी में टेम्परेचर हो जाता है समर सीजन में, ये बिल्कुल भी ये प्लांट के लिए नहीं है। इसको आप पार्शियल शेड में रखें तो जहाँ पे उसको डायरेक्ट सनलाइट बिल्कुल भी ना गिरे, लेकिन उसको ब्राइट सनलाइट चाहिए, लेकिन डायरेक्ट सनलाइट बिल्कुल भी इसको पसंद नहीं होता है। और अगर आप जहाँ पे रख रहे हैं उधर ह्यूमिडिटी वो जगह पे अच्छा है, मतलब हवा में नमी है, तो ये पौधे के लिए बहुत अच्छा होता है। उसमें बहुत ब्राइट लाइट उसको चाहिए, उसके साथ हवा में थोड़ा सा नमी, ये दोनों चीज़ें इसको बहुत ही पसंद है क्योंकि ये एक ट्रॉपिकल प्लांट है। ज़्यादा ठंडा लो टेम्परेचर भी फाइकस के प्लांट को पसंद नहीं है। ज़्यादा टेम्परेचर लो हो जाएगा तो भी आपका जो प्लांट है वो पत्ते इसके जो है गिरने लगते हैं। इसका आइडियल टेम्परेचर आप 15 डिग्री से 20, 22, 25 तक ले लीजिए, उससे ज़्यादा या इससे कम ये प्लांट जो है इसको अच्छा नहीं लगता है, उसको पसंद नहीं है। इसीलिए अपना फाइकस प्लांट रखने के लिए जब आप जगह का चुनाव कर रहे हैं इन बातों का ज़रूर ध्यान रखें, सनलाइट रिक्वायरमेंट, टेम्परेचर और उसके साथ साथ हवा में नमी, ये सब बातों का अगर आप ध्यान रखेंगे आपका प्लांट अच्छा चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन कुछ भी इधर उधर हुआ तो फिर आपका प्लांट इसका असर भी दिखाएगा और उसके पत्ते देखिएगा झड़ने लगेंगे। और अगर आप इसको इंडोर रख रहे हैं तभी भी आप लोगों को इन बातों का ध्यान रखना है। ऐसे जगह पे रखें जहाँ पे उसको ब्राइट लाइट मिले, लेकिन डायरेक्ट सनलाइट उसके ऊपर नहीं गिरे। उसके साथ साथ अगर उसमें लाइट सफिशिएंट नहीं आ रहा है तो फिर आप सप्लीमेंटल लाइट का व्यवस्था भी कर सकते हैं ताकि आपका पौधा पौधा को अच्छा खासा ब्राइटनेस मिले। उसके बाद उसका जो नमी है उसको भी आप लोग ध्यान रखें। अगर विंटर सीजन में टेम्परेचर ज़्यादा कम हो गया है तब आप पौधे को अंदर मत रखिए, उसको बाहर निकाल के रखिए। ये सब बातों का आप लोगों को ध्यान देना है ताकि आपका पौधा हेल्दी रहे और आपके साथ सालों साल रहे। वाटरिंग की बात करें तो इसको ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होता है। इसको एक बार पानी दीजिए, अच्छे से पानी दीजिए, पूरा ड्रेनेज होल से पानी निकलना चाहिए। उसके बाद आप लोग इसको रख दीजिए। दो तीन चार दिन के बाद जब उसका मिट्टी पूरा सूख जाए तभी जाके उसमें फिर से पानी दीजिए। आप चेक कैसे करेंगे, अगर आप अपना जो उंगली है उसको उसके मिट्टी में गाड़ के देखिए, अगर दो तीन इंच तक उसका मिट्टी पूरा ड्राई लग रहा है तभी जाके उसमें फिर से पानी दीजिए, नहीं तो पानी बिल्कुल भी मत दीजिए, क्योंकि क्योंकि ओवर वाटरिंग से इसके पत्ते झड़ने लगते हैं और अंडर वाटर रहेगा फिर भी इसके पत्ते झड़ने लगेंगे। तो थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा आप लोगों को। फाइकस के प्लांट जो होते हैं इनको बार बार रिपोर्टिंग करने का ज़रूरत नहीं होता है। इसको आप लोग तीन चार साल में एक बार रिपोर्टिंग करें और अगर रूट प्रूनिंग का ज़रूरत है तो उस टाइम पे आप लोग उसको रूट प्रूनिंग भी कर सकते हैं। तो चलिए आज का काम जो है वो स्टार्ट करते हैं। हार्ड प्रूनिंग करके मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। हार्ड प्रूनिंग आप लोग अपने हिसाब से कर सकते हैं। आप अपने पौधे को कैसा शेप देंगे उसी हिसाब से आप लोग हार्ड प्रूनिंग कीजिए। और जहाँ पे आप लोग चाहते हैं कि इधर से मुझे एक ब्रांच चाहिए तो वहाँ पे आप लोग उसको कट कर दीजिए। बहुत ही सिंपल है, सिर्फ आप लोगों को कट करना है। हाँ, प्रूनिंग करने से पहले एक बहुत ही ज़रूरी बात आप लोगों को ध्यान देना है, इसको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। वो है जो भी टूल से आप लोग प्रूनिंग करें उसको पहले डिसइनफेक्टेड करना बहुत ही ज़रूरी है ताकि आपके पौधे को कोई भी इन्फेक्शन ना हो। ये स्टेप आप लोग बिल्कुल भी स्किप ना करें। इस तरह से पूरा प्लांट का मैं आज प्रूनिंग कर दूंगी। ये मेरा फाइकस माइक्रोकार्पा और दूसरा है फाइकस अल्टिसिमा और एक है मेरे पास वेरीगेटेड फाइकस। तो तीनों का ही मैं आज हार्ड प्रूनिंग कर दूंगी। आपके पास भी अगर फाइकस का प्लांट है जल्दी ही उसका हार्ड प्रूनिंग कर दें, क्योंकि यही बेस्ट टाइम है उसका प्रूनिंग का। प्रूनिंग के बाद ये जो स्टेम निकले हैं इसका मैं इसको मैं प्रोपागेट करूंगी। प्रोपागेट का रिजल्ट कैसा होगा वो बाद में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। अभी तक तो अभी सिर्फ लगाया है, आहिस्ता आहिस्ता देखेंगे कैसा उसका डेवलपमेंट है, तो उसके बाद मैं उसका भी वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो ये देखिए, ये नीचे चला गया था उसका एरियल रूट्स, तो जैसे ही मैंने ब्रांच काट दिया तो एरियल रूट्स को भी मुझे निकालना पड़ा। ये मेरा एक प्लांट कंप्लीट हो गया है। अभी दूसरा प्लांट को हम लोग प्रूनिंग कर लेते हैं। मेरे पास जो ये वेरीगेटेड फाइकस है उसका देखिए ब्रांच कितना पतला है, स्टेम कितना पतला है। और ये मैं मेच्योर प्लांट खरीद के नहीं नहीं लाई थी, बेबी प्लांट ही था, इसीलिए इतना पतला है। उसको बनने में अभी बहुत टाइम लगेगा, सात साल दस साल लग जाएगा तभी जाके वो थोड़ा शेप में आएगा। तब तक मुझे ऐसे ही उसको प्रूनिंग करते रहना है।
अब जान लेते हैं अपने फाइकस के प्लांट में आप कितना बार प्रूनिंग कर सकते हैं। तो अभी बारिश के महीने में अगर एक बार आप लोगों ने हार्ड प्रूनिंग कर लिया, अभी जुलाई में अगर आप लोगों ने हार्ड प्रूनिंग कर लिया है तो एक महीने में ही उसमें बहुत सारे ब्रांचेस आ जाएंगे, फिर से आपका पौधा हरा भरा हो जाएगा। फिर आप लोगों को तीन महीने तक महीने में एक बार सॉफ्ट प्रूनिंग करना है, ऊपर से थोड़ा थोड़ा आप लोगों को काटते जाना है। ऐसे तीन महीने तक करना है जब तक विंटर सीजन ना आ जाए, और उसके बाद आप लोगों को छोड़ देना है, क्योंकि विंटर सीजन में ये पूरा अभी ये डोरमेंसी पे चला जाएगा, तो उस टाइम पे पौधे को बिल्कुल छूना नहीं है। समर में भी आपको आपके पौधे में प्रूनिंग नहीं करना है, फिर से रेनी सीजन आएगा तो फिर से आप लोगों को प्रूनिंग स्टार्ट करना है। ऐसे आहिस्ता आहिस्ता आपका पौधा शेप में आएगा, लेकिन थोड़ा टाइम लगता है ये सब में।
और ये जो फाइकस का प्लांट आप देख रहे हैं ये नॉर्मल फाइकस का प्लांट है, जिसको मैं ऐसे ही नर्सरी से ला ले आई थी, देखा था तो ऐसे ही मेरे मन में आ गया इसको भी लेके जाते हैं और उसका Bonsai बनाएंगे, तो उसका भी मैं आज प्रूनिंग कर दूंगी।
इसको मैं थोड़ा नीचे से काटूंगी ताकि ब्रांचेस जो हैं उसके थोड़े नीचे से निकले और नीचे थोड़ा अच्छे से मोटा हो, उसका शेप थोड़ा अच्छा हो। और ये वाला पौधा बहुत ही बड़ा होता है जैसे कि आप लोगों को पता है। तो इस तरह से मैंने उसको भी आज हार्ड प्रूनिंग कर दिया है। उसके बाद चलिए फर्टिलाइज़र देना स्टार्ट करते हैं। फर्टिलाइज़र ऐड करने से पहले आप लोगों को अच्छे से मिट्टी का गुड़ाई करना है, साइड से अच्छे से करिए, मिट्टी को हल्का करना है। उसके बाद हम लोग फर्टिलाइज़र देना चालू करेंगे। और ये जो फर्टिलाइज़र मैं दूंगी ये एक स्पेशल फर्टिलाइज़र है जिसको मैंने खुद बनाया है। मैंने कैसे बनाया है वो भी आप लोगों के साथ अभी शेयर करती हूँ। इस तरह से आहिस्ता आहिस्ता मैं मिट्टी का गुड़ाई कर दूँगी और जितना सारा वीड्स है वो सब भी निकाल दूँगी। गर्मी के मौसम में मैं अपने फाइकस में बिल्कुल भी फर्टिलाइज़र नहीं दे रही थी। हाँ, कभी-कभी बीच-बीच में एक बार NPK 15 15 15 जो कि श्यामला होता है, 2 ग्राम पर लीटर के हिसाब से मैं उसके रूट जोन में दे देती थी। हर 15 दिन में एक बार उसको दे देती हूँ मैं। आप लोग भी ये NPK 15 15 15 अपने पौधे में ज़रूर दें। ये आपके पौधे को पूरा हरा भरा रखेगा, पत्तों से भरा हुआ हेल्दी रखेगा। यही वही स्पेशल फर्टिलाइज़र है जिसको मैंने बनाया है। ये बहुत ही अच्छा फर्टिलाइज़र है। तो इसका पूरा प्रोसेस मैं आप लोगों को बताती हूँ। इसमें मैंने मिलाया है mustard cake 20%, vermi compost 20%, neem cake 20% और फिश मील 40%।
फिश मील में बहुत सारा कैल्शियम, नाइट्रोजन, फास्फोरस होता है, तो इसीलिए मैंने इसको यूज किया है। ऐसे ही मैं मार्केट गई थी और मुझे मिल गया सस्ते दाम में, तो मैं उधर से ख़रीद के ले आई थी। अगर आपको फिश मील नहीं मिल रहा है तो फिर आप बोन मील, हॉर्न मील ये सब का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए यही वाला सेम फर्टिलाइज़र है, वो वाला और ये वाला।
अभी मैंने जितना सारा इंग्रेडिएंट्स आप लोगों को बोला, जैसे कि mustard cake, vermi compost, neem cake, fish meal, ये चारों चीज़ को मैंने मिक्स करके एयर टाइट बाल्टी में रख दिया था। आप कोई भी एयर टाइट कंटेनर ले ले, मिक्स करके और थोड़ा सा पानी मिला के उसको फिर ढक्कन दे दे, बिल्कुल एयर टाइट होना चाहिए। उसके बाद हर 10 दिन में एक बार आप लोगों को उसको खोल के थोड़ा-थोड़ा पानी उसमें मिलाना है और फिर से बंद करके रख देना है। ऐसे 4 महीने बिल्कुल ऐसे ही छोड़ देंगे आप लोग। 4 महीने के बाद फिर उसको आप लोग अच्छे से धूप में सुखाइए और धूप में सुखाने के बाद फिर से पॉली बैग में बंद करके 3 महीने फिर आप लोगों को रख देना है। इस तरह से हम लोग जितना सारा इंग्रेडिएंट्स उसमें डाले हैं सब कुछ आपस में मिल जाएंगे और एक अच्छा सा फर्टिलाइज़र, खूब न्यूट्रिएंट वाला फर्टिलाइज़र तैयार होगा। आप लोग समझ ही गए होंगे ये फर्टिलाइज़र कितना बढ़िया है। कम से कम 6 महीना लगता है प्रिपेयर होने के लिए, लेकिन उसके जो गुण है वो बहुत ही बढ़िया है। और ये है वर्मी कंपोस्ट, दोनों को हम लोगों को अपने प्लांट्स में अभी देना है। तो हार्ड प्रूनिंग के बाद हम लोग फर्टिलाइज़र देंगे। फर्टिलाइज़र देने से पहले
अच्छे से हम लोग उसको पहले गुड़ाई करेंगे। गुड़ाई करने के बाद मैंने ऊपर से थोड़ा मिट्टी भी निकाल दिया ताकि फर्टिलाइज़र उसमें अच्छे से जगह हो जाए फर्टिलाइज़र के लिए। फर्टिलाइज़र मैं अच्छे से दूंगी भर भर के। देखिए दो तीन मुट्ठी पूरा मैंने अच्छे से उसमें दे दिया है। फर्टिलाइज़र देने में बिल्कुल भी कंजूसी मत करें। ऐसे भी ये ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है तो पौधा को कोई भी नुकसान नहीं होगा, बहुत ही फ़ायदा देगा ये। और उसके बाद उसके ऊपर मैं वर्मी कंपोस्ट दे दूँगी। सिर्फ यही दोनों ही फर्टिलाइज़र मैं अपने फाइकस में दूंगी और कुछ फर्टिलाइज़र देने की ज़रूरत नहीं है। ऑर्गेनिक खाद जो मैंने खुद बनाया है और उसके साथ वर्मी कंपोस्ट, ये दोनों खाद ये प्लांट के लिए सफिशियंट है। पानी अभी नहीं दूंगी, पानी मैं नेक्स्ट डे दूंगी। अगर आपके पास ये ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र बनाने के लिए टाइम नहीं है, छः महीना टाइम नहीं है, आप जल्दी बनाना चाहते हैं तो फिर आप लोग क्या करें ना, ये mustard cake, vermi compost, neem cake, fish meal, fish meal अगर नहीं है आपके पास तो फिर बोन मिल और हॉर्न मिल, ये सबको आप लोगों को मिला के पानी थोड़ा मिलाइए और उसके बाद इक्कीस दिन तक एक एयर टाइट कंटेनर में रख दें। उस इक्कीस दिन के बाद आप लोगों को हर दस दिन, दस दिन में एक बार उसमें थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाते जाना है। इस तरह से जब फिर से इक्कीस दिन हो जाएगा उसके बाद उसको आप अच्छे से सुखा दीजिए और, अ, पॉली बैग में रख बंद करके रखिए, स्टोर कीजिए और जब भी ज़रूरत है उसको आप व्यवहार करें। तो ये कम से कम टाइम है जिसे ये फर्टिलाइज़र बन सकता है, उससे कम टाइम में ये फर्टिलाइज़र बिल्कुल भी बन नहीं सकता है। तो यही है मेरा वो स्पेशल ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र जिसको मैंने खूब मेहनत से बनाया है और उसका जो न्यूट्रिएंट है वो इतना बढ़िया है, इतना बढ़िया ये प्लांट्स के लिए है। जब तक आप खुद इसको बना के यूज नहीं करेंगे, व्यवहार नहीं करेंगे आपके पौधे में, तब तक आप लोगों को पता नहीं चलेगा। तो खुद बनाइए फर्टिलाइज़र और अपने प्लांट्स में यूज करिए। उसके बाद मुझे ज़रूर कमेंट में बताइए कि आपके पौधे के लिए वो अच्छा फर्टिलाइज़र हुआ कि नहीं। तो आज का काम मेरा ख़त्म हो गया। मैंने उसका सब मेरे फाइकस प्लांट का हार्ड प्रूनिंग भी कर दिया और सब में मैंने फर्टिलाइज़र भी दे दिया। आखिर में फाइकस प्लांट को लेकर एक बहुत ही ज़रूरी टिप्स आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। फाइकस का प्लांट बहुत ही सेंसिटिव होता है एनवायरनमेंट को लेकर। एनवायरनमेंट का आप लोगों को पूरा ध्यान देना है। ज़्यादा सनलाइट नहीं चाहिए, कम भी सनलाइट नहीं चाहिए, वाटरिंग ज़्यादा नहीं चाहिए, कम वाटरिंग करेंगे तभी भी उसको प्रॉब्लम है। तो इस तरह से आप लोगों को सब कुछ अच्छे से ध्यान रखना है और एक अच्छी जगह का आप लोगों को चुनाव करना है। उसके बाद उसका जगह को बिल्कुल भी चेंज मत करें। बार-बार अगर उसका प्लेस आप लोग चेंज करेंगे तो आपका पौधा बिल्कुल भी सर्वाइव नहीं कर पाएगा। तो इसीलिए यही बात आप लोगों को अच्छे से ध्यान देना है और कैसा उसका एनवायरनमेंट होगा उसके बारे में तो मैं ऑलरेडी ये जो वीडियो में डिस्कस कर चुकी हूँ, तो अच्छे से आप लोग उसको सुनिए।
आज के लिए इतना ही। आशा करती हूँ आज का इन्फॉर्मेशन आप लोगों को पसंद आया होगा, आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलें, शेयर करें, कमेंट करें और नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं एक नए ब्लॉग में एक नए प्लांट के साथ और कुछ नए नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, गार्डनिंग करते रहिए और मेरे साथ जुड़े रहिए। Bye bye, thank you for watching.